Hello everyone, यह है Craftsman Automation के quarter 3 के result तो आगे यहाँ पर analyze करेंगे share के results यहाँ पर कैसे आई हैं तो देखते हैं यहाँ पर इस share के yearly basis के income को तो yearly basis में यहाँ पर जो share है इससे हमें 75,364 के income yearly basis में generate हुई थी जो quarterly basis में 1.13,320 यहाँ पर हो गई है quarterly basis में यहाँ पर जो share के income है वो यहाँ पर increase हुई है इस share के total expenses के अगर हम बात करें total expenses yearly basis में 67,412 था जो quarterly basis में 10,239,20 यहाँ पर हो गया है income के साथ यहाँ पर share के expense भी increased हुए है total comprehensive इनकम yearly basis में 10,436 लाग था, जो quarterly basis में 10,231,00 लाग के करीबन यहाँ पर हो गया है आगे हम इस शेयर के अंणिंग पर शेयर को भी यहां पर देख लेते हैं अर्ली इंडी पर चेयर एड़ली पेसे वंडी पॉन्टी फॉइट्वाइब सेंटी थी पैसे था अब जो है 35.1 पैसे के रांड यहां पर हो गया है वड़्ाल अनलाइज करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share के result है वो अच्छे देखने को मिले हैं price level की बात करें तो maximum target इस मन तक का share का आपको जो है 4,800 रुपे के round यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो अगर आपके पास यह share है और आप यह share को यहाँ पर hold करके रखना चाहे पर आपके वाँ एखने हैं